हेलो, आज मैं आपको microwaew कन्वेक्शन में बैंगन कैसे भुना जाता है आपको सिखा रही हूँ। तो बैंगन को यहाँ पर धो के साफ़ कर लिया है, अच्छे से पोंछ लेंगे इसको। उसके बाद एक नाइफ़ की हेल्प से इसमें कट के निशान लगाएँगे, बीच से इसको काट लेंगे जिससे बैंगन जल्दी से पक जाएगा और हमें इसके अंदर कोई गंदगी नहीं है, कुछ नहीं, एकदम साफ़ बैंगन है, वो भी दिख जाएगा। तो इस तरह से इसमें चार कट लगा दिए हैं जिससे हमें छिलका रिमूव करने में आसानी होगी। और इसके ऊपर ऑयल लगाएँगे, बीच में भी कट इस तरह से लगा देंगे जिससे अच्छे से हमारा बैंगन पक जाए, कहीं कच्चा ना रह जाए। और बस इसके बाद ऊपर से इसमें तेल डाल के पूरे में लगा देंगे। आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। और पूरा इस तरह से देखिए लगा दिया है। अब इसको, ये मेरी जो बाउल ली हुई है ये microwaew सेफ है। अब microwaew की तरफ चलेंगे तो इसको खोल के इसको अंदर रख दिया है जाली के ऊपर। यहाँ पर माइक्रो मोड में
स्टार्ट करिए ये क्या कर?
आठ मिनट के लिए मैंने सेट कर दिया है। बीच में एक बार खोल के चेक करेंगे बैंगन हो गया है कि नहीं हो गया है। उसके बाद ये स्टार्ट की बटन दबा देंगे और बैंगन ने ये ये घूमने लगा है, स्टार्ट हो गया है ये पकना। इससे बैंगन मैंने एक ही रखा है, आप चाहें तो दो या तीन बैंगन भी रख सकते हैं। बीच में एक बार खोल के इसको देखेंगे तो ये अभी पूरी तरह से पका नहीं है, देखने में लग रहा है। तो इसको तीन मिनट के लिए और रखेंगे। बस तीन मिनट में ये बैंगन बन के तैयार हो जाएगा। स्टार्ट की बटन दबा देंगे, तीन मिनट के लिए रख दिया है इसको। और गैस में बैंगन भूनने में गैस ख़राब हो जाती है। अगर आपके पास microwaew है तो आप इसी में भूनें इसको। उसके बर्नर भी गंदे हो जाते हैं, फिर कितनी साफ़ सफाई करनी पड़ती है बाद में। तो ये देखिए मैं ये नाइफ़ से दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए कितनी आसानी से नाइफ़ इसमें जा रही है, पक चुका है। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसकी स्किन रिमूव करेंगे। थोड़ा थोड़ा मेरा ये बैंगन ठंडा हो गया है तो मैं इसकी स्किन रिमूव कर रही हूँ। तो आसानी से इसकी स्किन निकल जाती है और बढ़िया सा बैंगन हमारा भरता बनने के लिए तैयार हो जाता है। टाइम की भी बचत होती है, आप और दूसरा काम करें इतनी देर में और हमारा बैंगन अपने आप बन के तैयार हो जाएगा। चाकू से इस तरह से इसको निकाल लेंगे। फिर एक स्पून की हेल्प से इसको देखिए मैश कर रहे हैं तो ये आसानी से मैश हो रहा है और मेरा ये बैंगन बन के तैयार हो गया है भुन के। अब आप इसका बढ़िया सा गर्मा गर्म भरता बनाएँ और चपाती के साथ खाएं। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.